दोस्तों आप सभी स्वागत है आपका अपने चैनल स्टडी कुल में। आज है तेईस अक्टूबर दो हज़ार बाईस और आज के दिन से करंट अफेयर के जितने ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं वो सारे इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। साथ ही हर क्वेश्चन से रिलेटेड मैं इंपॉर्टेंट फैक्ट बताऊंगा, तो पूरा वीडियो ध्यान से देखिएगा। वीडियो के लास्ट में आपसे क्वेश्चन ही पूछूंगा जिसका वो कमेंट बॉक्स में देना है। आज के करंट अफेयर की पीडीएफ फाइल आप वीडियो डिस्क्रिप्शन में डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे टेलीग्राम चैनल से भी डाउनलोड कर सकते हैं, वहाँ पर आपको daily current affairs की पीडीएफ फाइल मिल जाएगी और टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप वहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश की बैंकों ने केन्या देश पर एक पॉइंट तीन एक बिलियन केन्याई शिलिंग का जुर्माना लगाया है? तो अभी चीन देश की बैंकों ने केन्या देश पर एक पॉइंट तीन एक बिलियन केन्याई शिलिंग का जुर्माना लगाया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए। अब ये जुर्माना लगाया क्यों गया है? तो बिजनेस डेली अफ्रीका के ट्रेजरी दस्तावेज के अनुसार मानक गेज रेलवे यानी एस जी आर के निर्माण के लिए प्रदान किए गए ऋणों को चुकाने में देरी होने पर चीनी बैंकों ने केन्या पर एक पॉइंट तीन एक दो बिलियन केन्याई शिलिंग का जुर्माना लगाया है। अब ये जुर्माना चीन ने लगाया है, तो आप इस मैप में देखिए, ये है चीन और ये है चीन का फ्लैग। चीन की राजधानी क्या है? बीजिंग। चीन की करेंसी क्या नाम है? रेनमिनबी। चीन की राजभाषा क्या है? चीनी। चीन की संसद क्या नाम है? National People's Congress. और वर्तमान में चीन के राष्ट्रपति कौन है? जी जिनपिंग। अच्छा, भारत और चीन के बीच में कौन सी डिफेंस एक्सरसाइज होती है? तो hand in hand defence exercise. और भारत और चाइना को डिवाइड करने वाली लाइन को क्या कहते हैं? तो मैकमोहन लाइन। ये दोनों चीज़ आप याद रखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट है। और चीन के बारे में भी आप इतना याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत व्यापार संवर्धन संगठन के सी एम डी के रूप में कौन नियुक्त हुए हैं? तो अभी प्रदीप खरोला ये भारत व्यापार संवर्धन संगठन के सी एम डी के रूप में नियुक्त हुए हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी। आप इस इमेज में देखिए, ये हैं प्रदीप खरोला जो कि भी हाल ही में भारत व्यापार संवर्धन संगठन के सी एम डी के रूप में नियुक्त हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य की पहली मुस्लिम महिला अंजुम आरा संस्कृत विषय में असिस्टेंट प्रोफेसर बनी है? तो अभी राजस्थान के उदयपुर की पहली मुस्लिम महिला अंजुम आरा संस्कृत विषय में असिस्टेंट प्रोफेसर बनी है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी। आप इस इमेज में देखिए, ये हैं अंजुम आरा जो कि राजस्थान की पहली मुस्लिम महिला संस्कृत विषय में असिस्टेंट प्रोफेसर बनी है और इन्होंने असिस्टेंट प्रोफेसर की सूची में इक्कीसवां स्थान प्राप्त किया है, ये आप याद रखिएगा।
अब ये राजस्थान की हैं, तो आप इस मैप में देखिए, ये है राजस्थान। अच्छा, राजस्थान गुजरात, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, हरियाणा और पंजाब, इन पांच राज्यों के साथ अपनी बाउंड्री शेयर करता है और एक देश पाकिस्तान, इसके साथ भी अपनी बाउंड्री शेयर करता है। राजस्थान की राजधानी क्या है? जयपुर। राजस्थान का गठन कब हुआ? एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन में। राजस्थान में लोकसभा की पच्चीस सीटें हैं, राज्यसभा की दस सीटें हैं और विधानसभा की दो सौ सीटें हैं और राजस्थान में कुल तैंतीस जिले हैं। वर्तमान में राजस्थान के मुख्यमंत्री हैं अशोक गहलोत, राज्यपाल हैं कलराज मिश्र और मुख्य न्यायाधीश हैं एस एस शिंदे। राजस्थान का राजकीय पशु क्या है? ऊंट या चिंकारा। राजकीय पक्षी क्या है? गोदावण। राजकीय वृक्ष क्या है? खेजड़ी। राजकीय पुष्प यानी फूल क्या है? रोहिड़ा। और राजकीय खेल क्या है? बास्केटबॉल। राजस्थान में कौन कौन से नेशनल पार्क हैं? डेजर्ट नेशनल पार्क है, सरिस्का नेशनल पार्क है, रणथंभौर नेशनल पार्क है, मुकुंदरा नेशनल पार्क है, मरुभूमि नेशनल पार्क है, भरतपुर नेशनल पार्क है और राजस्थान में केवलादेव घाना पक्षी विहार भी है। राजस्थान के कौन कौन से फेमस डांस हैं? घूमर, कठपुतली, पनियारी, चाकरी, तेराताली और सुईसनी। राजस्थान में पुष्कर झील है, सांबर झील है, राजसमंद झील है, नक्की झील है और पिछोला झील है। तो इतनी इंपॉर्टेंट जानकारी आप राजस्थान के बारे में याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में राष्ट्रीय ओपन एथलेटिक्स चैंपियनशिप में शैली सिंह ने कौन सा पदक जीता है? तो अभी राष्ट्रीय ओपन एथलेटिक्स चैंपियनशिप में शैली सिंह ने स्वर्ण पदक जीता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए। आप इस इमेज में देखिए, ये हैं शैली सिंह, जिन्होंने राष्ट्रीय ओपन एथलेटिक्स चैंपियनशिप में लॉन्ग जंप में छह पॉइंट चार एक मीटर की लॉन्ग जंप लगाकर ये स्वर्ण पदक जीता है। तो आप इनके बारे में भी याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव है, हाल ही में किस देश ने निहोन्सु पे के लिए जी I tag पाने के लिए आवेदन किया है? तो अभी जापान देश ने निहोन्सु पे के लिए जी I tag पाने के लिए आवेदन किया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन डी। अब ये निहोन्सु पे ये है क्या? तो ये जापान का एक फेमस पेय पदार्थ है जिसके लिए अभी जापान ने जी I tag पाने के लिए आवेदन किया है। अब जापान ने आवेदन किया है तो आप इस मैप में देखिए, ये है जापान और ये है जापान का फ्लैग। जापान की राजधानी क्या है? टोक्यो। जापान की करेंसी क्या नाम है? जापानी येन। जापान की राजभाषा क्या है? जापानी। जापान की संसद क्या नाम है? डायट। वेरी इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछी गई है, आप याद रखिएगा कि जापान की संसद क्या नाम है? डायट। और वर्तमान में जापान के सम्राट कौन है? नारुहितो। और वर्तमान में प्रधानमंत्री कौन है? फुमियो किशिदा। अच्छा, भारत और जापान के बीच में कौन कौन सी डिफेंस एक्सरसाइज होती है?
धर्मागोजियन, सहयोग खिंज, सिनियोमित्रु और जिमिक्स, ये चार इंपॉर्टेंट डिफेंस एक्सरसाइज है जो कि भारत और जापान के बीच में होती है, इनको आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत सरकार ने किसे रक्षा सचिव के रूप में नियुक्त किया है? तो अभी अरमानी गिरिधर को भारत सरकार ने रक्षा सचिव के रूप में नियुक्त किया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी। आप इस इमेज में देखिए, ये हैं अरमानी गिरिधर, जिनको भारत सरकार ने रक्षा सचिव के रूप में नियुक्त किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस बैंक को वित्त वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस की दूसरी तिमाही में पाँच हज़ार तीन सौ तीस करोड़ रुपए का मुनाफा हुआ है? तो अभी एक्सिस बैंक को वित्त वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस की दूसरी तिमाही में पाँच हज़ार तीन सौ तीस करोड़ रुपए का मुनाफा हुआ है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए। अब ये मुनाफा एक्सिस बैंक को हुआ है। तो एक्सिस बैंक की स्थापना कब हुई थी? तीन दिसंबर उन्नीस सौ तिरानवे में। एक्सिस बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? मुंबई में। और वर्तमान में एक्सिस बैंक के अध्यक्ष कौन है? राकेश मखीजा। और वर्तमान में M D and C E O कौन है? अमिताभ चौधरी। अच्छा, एक्सिस बैंक की टैगलाइन क्या है? तो बढ़ती का नाम जिंदगी, और ये है एक्सिस बैंक का लोगो। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो हाल ही में एशिया के सबसे बड़े कंप्रेस्ड बायोगैस प्लांट का उद्घाटन कहाँ हुआ है? तो अभी पंजाब के संगरूर में एशिया के सबसे बड़े कंप्रेस्ड बायोगैस प्लांट का उद्घाटन हुआ है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी, और इसका उद्घाटन पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान ने किया है। अब पंजाब, तो आप इस मैप में देखिए, ये है पंजाब। अच्छा, पंजाब राजस्थान, हरियाणा और हिमाचल प्रदेश, इन तीन राज्यों के साथ अपनी बाउंड्री शेयर करता है और एक union territory Jammu and Kashmir के साथ भी अपनी बाउंड्री शेयर करता है और एक देश पाकिस्तान, इसके साथ भी अपनी बाउंड्री शेयर करता है। पंजाब की राजधानी क्या है? चंडीगढ़। पंजाब का गठन कब हुआ? एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन में। पंजाब में लोकसभा की तेरह सीटें हैं, राज्यसभा की सात सीटें हैं और विधानसभा की एक सौ सत्रह सीटें हैं और पंजाब में कुल तेईस जिले हैं। वर्तमान में पंजाब के मुख्यमंत्री कौन है? भगवंत मान। राज्यपाल कौन है? बनवारी लाल पुरोहित। और मुख्य न्यायाधीश कौन है? रविशंकर झा। अच्छा, पंजाब का राजकीय पशु क्या है? Black buck. राजकीय पक्षी क्या है? उत्तरी गोसाक। राजकीय खेल क्या है? कबड्डी। राजकीय वृक्ष क्या है? शीशम। और राजकीय पुष्प क्या है? ग्लैडियोलस। अच्छा, पंजाब में कौन कौन से नेशनल पार्क हैं? झज्जर बिसोला नेशनल पार्क है, हरीके वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, अबोहर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और बीर भासो नेशनल पार्क भी है। पंजाब के फेमस डांस है भंगड़ा और गिद्दा। पंजाब में हरीके झील है, कांजी झील है और रोपड़ झील है। तो इतनी इंपॉर्टेंट जानकारी आप पंजाब के बारे में याद रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने प्रत्येक राज्य में पर्यटकों के लिए टूरिस्ट पुलिस तैनात करने का फैसला लिया है? तो अभी केंद्र सरकार ने प्रत्येक राज्य में पर्यटकों के लिए टूरिस्ट पुलिस तैनात करने का फैसला लिया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन है, हाल ही में इटली की पहली महिला प्रधानमंत्री कौन बनी है? तो अभी जॉर्जिया मेलोनी ये इटली की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन डी। आप इस इमेज में देखिए, ये हैं जॉर्जिया मेलोनी जो कि इटली की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी हैं। अब ये इटली की बनी है तो आप इस मैप में देखिए, ये है इटली और ये है इटली का फ्लैग। इटली की राजधानी क्या है? रोम। इटली करेंसी क्या नाम है? यूरो। इटली की राजभाषा क्या है? इटालियन। और इटली की संसद क्या नाम है? चैम्बर ऑफ डेप्यूटीज और सीनेट। और वर्तमान में इटली के राष्ट्रपति कौन है? सर्जियो मटरेला। आप इस इमेज में देखिए, ये हैं सर्जियो मटरेला और वर्तमान में प्रधानमंत्री तो यही बन गई हैं जॉर्जियो मेलोनी। कौन बनी है? Giorgia Meloni. Next question है, हाल ही में किसने अपनी पुस्तक एक कंफ्यूज्ड माइंड स्टोरी का विमोचन किया है? तो अभी साहिल सेठ जो कि एक I R S अधिकारी हैं, इन्होंने अपनी पुस्तक अ कंफ्यूज्ड माइंड स्टोरी का विमोचन किया है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए। आप इस इमेज में देखिए, ये है वो पुस्तक अ कंफ्यूज्ड माइंड स्टोरी जिनका विमोचन साहिल सेठ, ये है साहिल सेठ जो कि एक I R S अधिकारी है, इन्होंने इस पुस्तक का विमोचन किया है। और आज के दिन का आखिरी क्वेश्चन है, हाल ही में श्रीलंका ने किस देश को चार करोड़ यू एस डी मूल्य का कोविड टीका दान करने की घोषणा की है? तो अभी श्रीलंका ने म्यांमार देश को चार करोड़ यू एस डी मूल्य का कोविड टीका दान करने की घोषणा की है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन डी। अब ये घोषणा श्रीलंका ने की है तो आप इस मैप में देखिए, ये है श्रीलंका और ये है श्रीलंका का फ्लैग। अच्छा दोस्तों, इस मैप से एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि भारत और श्रीलंका के बीच में कौन सी खाड़ी है? तो पाक की खाड़ी है, जिसको शुद्ध हिंदी में पाक जल डमरू मंडल कहते हैं और इंग्लिश में पाक स्टेट कहते हैं। अब श्रीलंका, तो श्रीलंका की राजधानी क्या है? कोलंबो। अच्छा, कोलंबो एग्जीक्यूटिव और जुडिशियल कैपिटल है और श्री जयवर्धनपुर कोट्टे ये लेजिस्लेटिव कैपिटल है। श्रीलंका की करेंसी क्या नाम है? श्रीलंकाई रुपया। श्रीलंका की राजभाषा क्या है? सिन्हल और तमिल।
श्रीलंका की संसद क्या नाम है? श्रीलंका पार्लियामेंट हुआ। क्या है? श्रीलंका पार्लियामेंट हुआ। वेरी इंपॉर्टेंट, याद रखिएगा। और वर्तमान में श्रीलंका के राष्ट्रपति कौन है? रनिल विक्रमसिंघे। और वर्तमान में प्रधानमंत्री कौन है? दिनेश गुणवर्धने। कौन है? दिनेश गुणवर्धने। अच्छा, भारत और श्रीलंका के बीच में कौन कौन सी डिफेंस एक्सरसाइज होती है? मित्र शक्ति और श्रीलंका, ये दो इंपॉर्टेंट डिफेंस एक्सरसाइज है जो कि भारत और श्रीलंका के बीच में होती है, इनको भी आप याद रखिएगा। और अब बारी है लास्ट वीडियो में पूछे क्वेश्चन के आंसर की। तो लास्ट वीडियो में मैंने आपसे पूछा था हाल ही में इंटरपोल की नब्बेवीं महासभा की मेज़बानी कौन सा देश करेगा? तो अभी अपना देश भारत ये इंटरपोल की नब्बेवीं महासभा की मेज़बानी करेगा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन डी। और आज के लिए आपका क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश की उपन्यासकार सेहान करुणा तिलक को दो हज़ार बाईस का बुकर पुरस्कार मिला है? ये हैं चार ऑप्शन। इन चारों ऑप्शन से जो भी एक राइट आंसर है वो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे। और हो सके तो इस क्वेश्चन का आंसर आप डिटेल में लिखिएगा, क्योंकि जिन क्वेश्चन का आंसर आप डिटेल में लिख देते हैं फिर आप उन्हें कभी नहीं भूलते हैं। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और इस वीडियो को सभी दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। और इस वीडियो की पीडीएफ फाइल आप वीडियो डिस्क्रिप्शन और आप हमारे टेलीग्राम चैनल इन दोनों जगह में से कहीं से भी डाउनलोड कर सकते हैं। और इस चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि daily current affairs के वीडियोस आपको सबसे पहले मिल पाए।